तो फिर से एक बार मैं लेकर के आ गया हूं आप सभी के लिए एक बड़ी रिक्वायरमेंट जो government of India ministry of defence की तरफ से आई है। इस रिक्वायरमेंट के तहत आप college of military engineering CME Pune में आने वाले इस रिक्वायरमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। इस रिक्वायरमेंट के बारे में हम बात करेंगे तो आपकी यह रिक्वायरमेंट ग्रुप सी पोस्ट पर सीएमई पुणे में रखी गई है, जिसके लिए इंटरेस्टेड कैंडिडेट ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं 4 फरवरी 2023 से, और आप इसके लिए लास्ट अप्लाई कर सकते हो 4 मार्च 2023 तक। और आपको मैं बता दूं, इस रिक्वायरमेंट के लिए जो candidate online form fill up करेंगे उनका एग्जामिनेशन जो होगा वह ऑफलाइन मोड पर होगा। ऑफलाइन मोड पर आप इसके लिए एग्जाम देंगे। बाकी इस रिक्वायरमेंट से जुड़ी जो आपकी एडवर्टाइजमेंट है, जो आपकी Notification है, जिसमें आपकी किस पोस्ट पर कितनी पेमेंट स्केल होगी, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, कितनी वैकेंसी है, कितनी सीट्स अवेलेबिलिटी है, सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ इसका एग्जाम प्रोसीजर क्या होगा, सिलेबस क्या होगा, उसके बारे में आपको सारी जानकारी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और मैं आपको बता दूं, इस रिक्वायरमेंट के तहत आपकी एग्जाम सिलेबस क्या है, उस टॉपिक पर भी आपको यहाँ पर नेक्स्ट पीडीएफ में जानकारी देखने को मिल जाएगी। आपको यह दोनों पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यदि आप इंटरेस्टेड है army cme Pune की तरफ से आने वाली इस रिक्वायरमेंट में फॉर्म फिलअप करने के लिए, तो आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप कैसे इसके लिए फॉर्म फिलअप कर सकते हो। मैं आपको यहाँ पर बता दूं, इस रिक्वायरमेंट के लिए कोई भी पेमेंट नहीं रखी गई है। जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी कोई भी कैंडिडेट फ्री में इस रिक्वायरमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इस रिक्वायरमेंट में फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको सीएमई पुणे की इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ पर आने के बाद इंपॉर्टेंट लिंक्स में न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ आपको कुछ टर्म एंड कंडीशन देखने को मिल जाएगा। सारे टर्म एंड कंडीशन को रीड करेंगे, यहाँ पर टिक करेंगे and agree terms and condition इस ऑप्शन को आप क्लिक करेंगे। Then guys आपका इंटरफेस इस प्रकार से ओपन होगा। आप यहाँ पर सबसे पहले कुछ बेसिक जानकारी फिलअप करेंगे। अप्लाइड पोस्ट फॉर में जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो सारी लिस्ट आपको देखने को मिल जाती है। आप अपने अकॉर्डिंग जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। कैंडिडेट नेम में आपको अपना कंप्लीट नेम यहाँ पर फिलअप कर लेना है, जो अभी आप यहाँ पर फिलअप करते हैं। Then यहाँ पर आपको अपने मेल फीमेल जो भी जेंडर है सेलेक्ट करेंगे। कैटेगरी आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाती है general, EWS, OBC, SC, ST, जिस भी कैटेगरी से अप्लाई करना चाहते हो कर सकते हो। यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन के लिए कोई भी पेमेंट नहीं करना है, फ्री में आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी एक सर्विसमैन कैंडिडेट है तो यस करके डिटेल दे सकते हो, अदरवाइज नो ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। पीडब्ल्यूबीएस कैंडिडेट हो तो यस करेंगे, अदरवाइज नो ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो यस करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर भी नो ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, जिसमें सबसे पहले आप यहाँ पर अपने ईयर को सेलेक्ट कर लीजिएगा इस प्रकार से। ईयर को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको मंथ सेलेक्ट कर लेने हैं एंड यहाँ से आपको डेट को सेलेक्ट कर लेने हैं। यहाँ पर आपकी जो भी एज होगी वो आपको देखने को मिल जाएगी। कैंडिडेट आधार नंबर में आपका जो भी आधार कार्ड नंबर होगा वो आप यहाँ पर फिलअप करेंगे।
ये सारी डिटेल फिलअप करने के बाद priority for the post applied, आपका प्रायोरिटी कितना है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। जनरली आपको यहाँ पर अपने ईमेल आईडी फिलअप करनी है, यहाँ पर अपने ईमेल आईडी को कंफर्म करेंगे, मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल करेंगे एंड मोबाइल नंबर को यहाँ पर कंफर्म करेंगे। इसके बाद आपको पासवर्ड देना होगा, आप स्पेशल कैरेक्टर का पासवर्ड यहाँ पर दे सकते हो। आपको यहाँ पर सारे टर्म एंड कंडीशन भी देखने को मिल जाती है। एक एग्जांपल मैं आपको स्क्रीन पर भी दिखा देता हूँ। आप इस एग्जांपल के तहत आप अपने पासवर्ड को क्रिएट करेंगे एंड अपने पासवर्ड आप यहाँ पर फिल करेंगे एंड उस पासवर्ड को यहाँ पर कंफर्म करेंगे। सारी डिटेल को फिलअप करने के बाद आप यहाँ पर रजिस्टर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। एक पॉपअप मैसेज मिल जाए कि रजिस्टर करने के बाद कोई भी डिटेल आप चेंज नहीं कर सकते हो, तो एक बार सारी डिटेल को चेक करेंगे एंड आप यहाँ यस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपकी ईमेल आईडी पर एक आईडी और पासवर्ड सेंड किया जाएगा लॉगिन करने के लिए। एप्लीसेंट लॉगिन, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। Then अपने ईमेल आईडी को चेक करेंगे, जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर आप यहाँ पर फिल करेंगे, जो पासवर्ड सेंड करा जाएगा पासवर्ड आप यहाँ पर फिल करेंगे एंड लॉगिन करेंगे। पेज लॉगिन होने के बाद फादर नेम आपको इस सेक्शन में फिल करनी है, मदर नेम आप यहाँ पर फिल करेंगे, नेशनलिटी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, इंडियन सेलेक्ट करेंगे एंड सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट पेज में आपको यहाँ पर एड्रेस डिटेल देना होगा, जिसमें क्रॉस्पॉन्डेंस एड्रेस और मेलिंग एड्रेस आप यहाँ पर फिलअप करेंगे एंड परमानेंट एड्रेस आप यहाँ पर फिल करेंगे। क्रॉस्पॉन्डेंस एड्रेस में हाउस नंबर, फ्लैट नंबर जो भी होगा आप यहाँ पर फिल करेंगे। एरिया, लोकेलिटी, स्ट्रीट नेम जो भी होगा वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। लैंडमार्क वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। स्टेट ऑप्शन मिल जाएंगे जो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट देखने को मिल जाएंगे जो आप अपने डिस्ट्रिक्ट को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद सिटी आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर अपने सिटी नेम को टाइप करेंगे। नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस एड्रेस आप यहाँ पर टाइप करेंगे एंड पिन कोड आप यहाँ पर टाइप करेंगे। जो भी डिटेल आपने क्रॉस्पॉन्डेंस एड्रेस में फिलअप करा है वही आपका परमानेंट एड्रेस है, तो सेम एज क्रॉस्पॉन्डेंस एड्रेस इस ऑप्शन पे टिक करेंगे तो एज it is आपका एड्रेस फिलअप हो जाएगा। अदरवाइज आपका परमानेंट एड्रेस अलग है तो आप यहाँ पर अलग से फिलअप कर सकते हैं। एड्रेस फिलअप करने के बाद आप यहाँ सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट पेज में आपको यहाँ पर आपको एजुकेशनल डिटेल देना होगा, जिसमें टेंथ क्लास जिस स्कूल से जिस बोर्ड से आपने पास आउट किया था वह बोर्ड नेम आप यहाँ पर फिल करेंगे। ईयर ऑफ पासिंग आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है। Then percentage आपका कितना था वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे। Then आपका फर्स्ट डिवीजन था, सेकंड डिवीजन था, थर्ड डिवीजन था, वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। नीचे सेक्शन में आपको आईटीआई डिटेल मांगी जा रही है। आईटीआई सर्टिफिकेट आपके पास है, आईटीआई कंप्लीट कर रखा है तो अपनी ट्रेड नेम आप यहाँ पर देंगे, जिसमें फिटर, इलेक्ट्रिशियन जिस भी ट्रेड से आपने आईटीआई कंप्लीट किया वह नेम आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। इंस्टीट्यूट नेम आप यहाँ पर फिल करेंगे। ईयर ऑफ पासिंग आप यहाँ पर फिल करेंगे। परसेंटेज आप यहाँ पर फिल करेंगे। डिवीज़न आपका फर्स्ट, थर्ड, सेकंड, थर्ड जो भी डिवीज़न था आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। एंड जो भी आपका फार्मूला था, यदि आपका सीजीपीए में है आपका मार्क्स तो आपका सीजीपीए टू परसेंटेज का जो भी फार्मूला है वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे। अदरवाइज आपके सर्टिफिकेट में डायरेक्ट परसेंटेज दिया हुआ है तो आप इस बॉक्स को ब्लैंक रहने देंगे एंड सेव एंड कंटिन्यू करेंगे।
यदि आपने आईटीआई नहीं करा है तो आप इस ऑप्शन को ब्लैंक रहने देंगे एंड नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। विदाउट आईटीआई आप यहां पर एमटीएस के लिए भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं।
पेज में यदि आपके पास कोई भी वर्क एक्सपीरियंस है तो उसका ऑर्गेनाइजेशन नेम आप यहाँ पर फिल करेंगे, किस टाइम से किस टाइम तक आपने काम किया था वो आप यहाँ पर फिल करेंगे, टोटल कितने साल का एक्सपीरियंस था वो आप यहाँ पर टिक करेंगे एंड सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। अगर आपके पास कोई भी वर्क एक्सपीरियंस नहीं है तो आप डायरेक्टली यहाँ सेव एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट पेज में आपको कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हो आपको यहाँ पर साइज भी देखने को मिल जाएगी, कितनी से कितने के अभी तक के बीच में किस फॉर्मेट में आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ अपलोड करने हैं, यहाँ पर आपको अपने सिग्नेचर अपलोड करने हैं। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो कुछ और डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे, जिसमें आप यहाँ पर अपने आधार कार्ड अपलोड करेंगे, टेन क्लास की मार्कशीट आप यहाँ पर अपलोड करेंगे, टेन क्लास की जो सर्टिफिकेट होती है वो आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। यदि आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आप यहाँ पर सर्टिफिकेट ऑप्शन में भी मार्कशीट अपलोड कर सकते हो। नीचे आपको देखने को मिल जाएगा आईटीआई सर्टिफिकेट या मार्कशीट, वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। Then एक चीज़ और है, यदि आप जनरल छोड़ करके ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी से अप्लाई करते हो अपने फॉर्म को, तो आपको एक फॉर्मेट में आपको इसके सर्टिफिकेट को अपलोड करना होगा, जो फॉर्मेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। जैसे कि डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट आप यहाँ पर देख सकते हो, जो भी फॉर्मेट होगा, ओबीसी का जो क्या फॉर्मेट है, ईडब्ल्यूएस का क्या फॉर्मेट है, एससी एसटी का क्या फॉर्मेट है। जैसे कि एससी एसटी से अप्लाई करते हो तो फॉर्मेट आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पेज यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जिसमें आप यहाँ पर सारी डिटेल फिलअप करने के बाद जो भी साइन करेंगे, जो भी name, designation and seal of stamp authority, आपको यहाँ पर अपने ब्लॉक से जा, जा करके आपको इस सर्टिफिकेट को बनवाना होगा, साइन मोहर सब करवा लेना होगा। Then आप इस सर्टिफिकेट को अपलोड करेंगे। इसी फॉर्मेट में आपको अपने इस सर्टिफिकेट को अपलोड करना होगा। अपलोड करने के लिए आपको सिंपली चूज फाइल ऑप्शन पर क्लिक करके अपने सारे डॉक्यूमेंट को यहाँ से अपलोड कर लेने हैं। जैसे कि आप यहाँ पर चूज फाइल ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आपने डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करके अपलोड कर लिया। Then यहाँ पर आपको अपलोड ऑप्शन मिल जाता है, अपलोड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद यहाँ पर देखने को मिल जाती है। यहाँ से सारे डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेने के बाद आप सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। Then आपका एप्लीकेशन डिटेल कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। सारी डिटेल आप अच्छे से चेक करेंगे। Then आपको यहाँ पर ऑप्शन में से सेलेक्ट कर लेना है यस, यहाँ पर सारे डिक्लेरेशन देखने को मिल जाएंगे जो आप चेक करेंगे। Then अगर कोई भी गलती होता है तो आप उसे एडिट कर सकते हो एडिट एप्लीकेशन ऑप्शन पर जा करके। Then सारे डिटेल सही है तब आप यहाँ पर फाइनल सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपका एप्लीकेशन स्लिप कुछ इस प्रकार से जनरेट हो जाएगा। आप इस एप्लीकेशन स्लिप को प्रिंट करना चाहते हो तो प्रिंट ऑप्शन मिल जाएगा, नीचे में क्लिक करेंगे। Then आप इस पेज को प्रिंट करके रख सकते हो या फिर पीडीएफ मोबाइल में सेव करके भी रख सकते हो। सेव करने के लिए जनरली आप यहाँ सेव ऑप्शन पर क्लिक करके सेव करके आप अपने पास रख लेंगे। सो दोस्तों, I hope इस वीडियो की मदद से मैंने आपको आर्मी सीएमई की तरफ से आने वाले इस रिक्वायरमेंट के बारे में कंप्लीट जानकारी प्रोवाइड कर दी है। बाकी जो भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। मैं आपको यहाँ पर एक और चीज़ नोट में बता दूं कि यदि आप एमटीएस के लिए अप्लाई कर रहे हो तो यदि आपने टेंथ पास आउट कर रखा है और आईटीआई आपके पास नहीं है तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। आईटीआई वाले जो भी डिटेल होंगे उससे आप ब्लैंक रहने देंगे, तो आप इस एमटीएस के फॉर्म को भी फिलअप कर सकते हो। सो आई होप इस वीडियो की मदद से आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी। सो वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ यदि आप हमारे Indian Raj Tech चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी प्रकार की नए आने वाली इन्फॉर्मेशनल जॉब से रिगार्डिंग वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लीजिएगा। सो चलिए मिलते हैं किसी और Topic को लेकर नेक्स्ट वीडियो में। बने रहिए हमारे साथ Indian Raj Tech YouTube channel पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।